ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। अर्थशास्त्र में सांख्यिकी के अंतर्गत अध्याय चार से आज हम आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे।
आंकड़ों का प्रस्तुतीकरण। इस अध्याय में हम आंकड़ों के प्रस्तुतीकरण के बारे में पढ़ेंगे। अभी तक आपने जाना कि आंकड़े क्या होते हैं, उन्हें हम कैसे संकलित करते हैं, फिर हम उन्हें कैसे व्यवस्थित करते हैं। अब हम पढ़ेंगे कि आंकड़ों का प्रस्तुतीकरण कैसे किया जाता है और आंकड़ों का प्रस्तुतीकरण करने से हमें क्या लाभ होता है। तो इस अध्याय में हम आंकड़ों के प्रस्तुतीकरण की जानकारी, संग्रह किए गए वृत्त आंकड़ों को आसानी से समझकर उनका कैसे प्रयोग करें, इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आंकड़े सामान्यतः आंकड़े तीन प्रकार से प्रयुक्त किए जाते हैं। एक होता है पाठ्य विषयक और वर्णनात्मक प्रस्तुतीकरण, दूसरा होता है सारणीबद्ध प्रस्तुतीकरण और तीसरा होता है आरेखीय प्रस्तुतीकरण। तो इन तीनों के बारे में हम जानकारी लेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले पाठ्य विषयक वर्णनात्मक प्रस्तुतीकरण हम इसमें पढ़ते हैं। तो इन आंकड़ों में जो परिणाम बहुत अधिक ना हो उनको इस प्रकार प्रस्तुतीकरण के रूप में हम प्रयोग कर सकते हैं। तो इसमें उदाहरण दे रखे हैं दो। एक है जैसे बिहार का उदाहरण दिया हुआ है कि बिहार के एक शहर में 8 सितंबर 2005 को पेट्रोल तथा डीजल की कीमतों में वृद्धि के विरोध में आयोजित एक बंद के दौरान पाँच पेट्रोल पंप खुले तथा सत्रह बंद पाए गए और इसी प्रकार दो विद्यालय बंद और नौ विद्यालय खुले पाए गए। एक कहानी के रूप में हम इसमें प्रस्तुतिकरण दे सकते हैं। ऐसी एक और उदाहरण है कि भारत में जो जनगणना 2001 में थी तो उसको रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या बढ़कर 2001 में 102 करोड़ हो गई है, जिसमें तिरपन करोड़ पुरुष हैं और 49 करोड़ महिलाएँ हैं, 74 करोड़ आपके ग्रामीण क्षेत्रों में लोग निवास करते हैं, 28 करोड़ लोग शहरों में निवास करते हैं, 40 करोड़ आपके श्रमिक हैं। इस प्रकार पूरी एक कहानी दी गई होती है। तो इस प्रकार का प्रस्तुतिकरण तब किया जाता है जब आंकड़े हमारे पास बहुत कम उपलब्ध होते हैं और इन इस प्रस्तुतिकरण में कमी होती है कि आंकड़ों को समझने के लिए हमें पूरा पाठ पढ़ना पड़ता है, पूरा तथ्य को जानना पड़ता है। लेकिन इसका प्रयोग हम वहाँ अच्छा कर सकते हैं जहाँ पर आंकड़े हमारे पास थोड़ा कम होते हैं।
इसके बाद आता है आंकड़ों का सारणीबद्ध प्रस्तुतिकरण, मतलब आंकड़ों को हम सारणी कैसे बनाएं, वो सबसे अच्छा इसका एक उदाहरण है कि आंकड़ों को हम सारणी बना के भी प्रस्तुत कर सकते हैं जो आकर्षक लगे। तो इसमें हम आंकड़ों को पंक्तियों में, पंक्तियों तथा स्तंभों में विभाजित कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं ये 4.1 आंकड़े हैं, ये हमने इस रूप में भी हम प्रस्तुतिकरण कर सकते हैं आंकड़ों को तालिका के रूप में। और ये एक आपकी रो है और ये ऊपर से नीचे ये एक कॉलम बोलते हैं जिसको। तो स्थैतिक, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल के रूप में हम आंकड़ों को इसमें रख सकते हैं। तो आपने देखा है चित्र दशमलव एक में। और सारणी जो हम बनाएंगे, जो हम सारणियन बनाएंगे, जो टेबल बनाएंगे, उनको भी हम चार भागों में विभाजित कर सकते हैं। एक गुणात्मक और मात्रात्मक, कालिक और स्थानिक। तो सबसे पहले हम गुणात्मक के बारे में जानेंगे कि गुणात्मक हम वर्गीकरण कैसे करें और किस आधार पर यह वर्गीकरण होगा। तो इस वर्गीकरण को हम सामाजिक स्थिति, भौतिक स्थिति, राष्ट्रीयता आदि के आधार पर गुणात्मक कर सकते हैं तथ्यों को। और इसमें लिंग और स्थान के आधार पर भी हम इसको विभाजित कर सकते हैं। तो इस आपने इस टेबल में देखा 4.1 सारणी में कि लिंग के आधार पर हमने डाटा को विभाजित किया है पुरुष और स्त्री के आधार पर। ग्रामीण क्षेत्रों में इतने पुरुष होते हैं और शहरों में इतने, और योग हो गया साठ दशमलव बत्तीस। ऐसे ही स्त्री का भी दिया हुआ है। और फिर हम टोटल करेंगे तो ग्रामीण क्षेत्रों में चवालीस दशमलव बयालीस और शहरों में 72.1 और 47.53 योग हो गया। तो इस प्रकार की सारणी भी हम इसमें बना सकते हैं। इसके बाद इसमें हम मात्रात्मक वर्गीकरण के आधार पर भी सारणी बना सकते हैं। मात्रात्मक वर्गीकरण, और इसमें आयु, कद, उत्पादन, आय के आधार पर हम सारणी बना सकते हैं। तो इसमें जो टेबल है 4.2 के अनुसार देखें इसमें, तो इसमें हमने देखा है कि बिहार में एक चुनाव के अध्ययन 542 उत्तरदाताओं की आयु के अनुसार जो वितरण है वो कैसे है। 20 से 30 आयु के तीन उत्तरदाताओं की संख्या है, 30 से 40 में इकसठ, 40 और 50 में 132 और सबसे ज्यादा है 60 और 70 बीच के आयु वाले 140, और नहीं सबसे ज्यादा है 50 और 60 एक सौ तिरपन और प्रतिशत अट्ठाईस दशमलव चौबीस। तो इस प्रकार की सारणी भी हम बना सकते हैं जो मात्राओं को दर्शाती है। इसके बाद है हमारे पास इसके बाद आता है कालिक वर्गीकरण। इस वर्गीकरण के आधार पर हम सारणी को समय, घंटे, हफ़्ते, महीने इत्यादि के आधार पर बांट सकते हैं। और इसमें सारणी 4.3 में आप देखिए कि हमने एक चाय की दुकान उन्नीस से 2000 तक की वार्षिक बिक्री का जो इसमें विवरण दिया हुआ है। अब देखो वर्ष उन्नीस में जो बिक्री थी 7.9 79.2 इस प्रकार 2000 में यहाँ बढ़कर होगी 91.2 तो ये एक समय है, वर्ष एक समय है और इसके आधार पर भी हम आंकड़े के आधार पर एक तालिका बना सकते हैं समय के अनुसार। इसी प्रकार स्थानिक वर्गीकरण के आधार पर भी हम तालिका बना सकते हैं और इसमें हम गाँव, कस्बा, खंड, जिला, राज्य आदि के आधार पर आंकड़ों को विभाजित कर सकते हैं। तो इसमें हमने जो तालिका वो इस प्रकार बनी हुई है कि एक वर्ष में भारत द्वारा शेष विश्व के कुल निर्यात की भागीदारी का प्रतिशत। तो इसमें स्थान देखो दे रखा है, जैसे यूएसए, जर्मन, सोवियत संघ, यूके आदि इसमें स्थान दिए हुए हैं। और यहाँ पे निर्यात में जो भारत की भागीदारी है वो आंकड़ों में दिया हुआ है, प्रतिशत में दिया है इक्कीस दशमलव आठ, पाँच दशमलव छः, तो ये इनका सबका टोटल सौ है। तो इस प्रकार आंकड़े हम बना सकते हैं ये समय के अनुसार। आंकड़ों का सारणीयन और सारणी के अंक। अभी तक आपने देखा कि हमने आंकड़ों के आधार पर टेबल बनाया, सारणी बनाई। अब उस सारणी को हम कैसे उसको परिभाषित कर सकते हैं, उसको कैसे हम और आकर्षक बना सकते हैं, उसमें कुछ टर्म्स होती हैं जिनको हमें जानना जरूरी है। सबसे पहले सारणी की संख्या, जैसे हम नंबर डाल सकते हैं कि 4.1, 4.2 जैसे सारणी की संख्या दी हुई है, इसको हम बना सकते हैं, इस तरह पॉइंट दे सकते हैं। उसके बाद शीर्षक, सारणी का जो शीर्षक है कि आप जो डाटा आपने इकट्ठा किया है उस वो हमें क्या प्रदर्शित कर रहा है। जैसे भारत की जनसंख्या के संबंध में आप आंकड़े इकट्ठे कर सकते हैं तो लिख सकते हो कि भारत की जनसंख्या की गणना दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे से या 2001 तक या 2001 से 2010 तक, इस तरह आप उसको शीर्षक के माध्यम से प्रस्तुत कर सकते हैं। उसके बाद होता है अवशीर्षक या पंक्ति शीर्षक, इसको और शॉर्ट में हम इसके बारे में लिख सकते हैं। उसके बाद सारणी के कुछ मुख्य भाग हैं, जैसे ये है, इसके आधार पे हम आपको समझाएँगे कि जैसे सारणी की संख्या है, यहाँ पे हम लिख सकते हैं फोर पॉइंट या वन, एग्जाम्पल उदाहरण कुछ भी लिख सकते हैं। पंक्तियों का शीर्षक यहाँ पे आएगा कि जो एक एक हम ये इधर पे ये रो बोलेंगे इसको और इधर को कॉलम बोलेंगे।
और ऊपर ये टाइटल होंगे इनके, जो तुम्हारे कॉलम होंगे उनके टाइटल होंगे कि इसमें क्या क्या जानकारी है। और यहाँ पे आपका ये शीर्षक यहाँ पर आएगा के अनुसार सारणी लिंग एवं अव्यवस्थित के अनुसार श्रमिक और गैर श्रमिकों के आधार पर भारत की जनसंख्या। यहाँ पे उपशीर्षक यहाँ करोड़ों में अगर इकाई है करोड़ों में, अगर कोई लिक्विड को हमें नापना है तो लीटर में आएगा, पैसे को नापना है तो रुपीस, मिलियन, डॉलर्स ये सब आएंगे यहाँ पे, और जनसंख्या करोड़ों में आएगी। और यहाँ पे हमने इनके हेडिंग बना दी है, अव्यवस्थित, लिंग, श्रमिक तीन पर दो प्रकार के होते हैं, मुख्य और आंशिक श्रमिक, फिर गैर श्रमिक और फिर इनका योग। सारणी का मुख्य भाग है ये। अब यहाँ पे हमने ग्रामीण के आधार पे लिंग के आधार, ग्रामीण क्षेत्रों में पुरुष फिर स्त्री और उनका योग यहाँ पे कर दिया है। ऐसे ही शहरी क्षेत्रों में पुरुष स्त्री योग इनका हमने यहाँ पे कर दिया है। उसके बाद गैर श्रमिक 18 25 यहाँ पे हमने किया और इस प्रकार आप देख रहे हैं इसको यहाँ पे हमने इनको किया है। यहाँ पे हम स्रोत, स्रोत मतलब आपने ये आंकड़े कहाँ से इकट्ठा किए, ये बहुत जरूरी है क्योंकि आपने स्वयं इकट्ठे नहीं किए होंगे तो आप जहाँ जिस पत्रिका से, समाचार पत्रों से, मैगजीन से डाटा लिखोगे तो उस पत्रिका का नाम या सोर्स स्रोत में यहाँ आएंगे। पाद टिप्पणी में संख्याओं को निकटतम करोड़ों में पूर्णांक पूर्णांकित किया गया है यहाँ पे, क्योंकि जनसंख्या करोड़ों में आती है और अगर कोई वस्तुओं को अगर रुपए में नापना हो तो यहाँ पे रुपए आएगा या मिलियन आएंगे या डॉलर आएगा, कुछ भी हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये था आपका किस प्रकार हम एक सारणी बना सकते हैं, सारणियन, और उसके ये जो पार्ट थे शॉर्ट, ये आपने सीखे कि इनको कैसे हमें लिखना है। इसके बाद आता है आंकड़ों का आरेखीय प्रस्तुतीकरण। ये बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है, इसके आधार पर हम आंकड़ों को चित्र के माध्यम से प्रदर्शित करते हैं।
आंकड़ों का आरेखीय प्रस्तुतीकरण, इसके अंतर्गत हम सबसे पहले सरल दंड चित्र, जिसको BAR DIGRAM कहते हैं, उसका अध्ययन करते हैं। सरल दंड चित्र में केवल एक तथ्य का से ही संबंधित आंकड़ों को प्रदर्शित किया जा सकता है। इसमें हम उदाहरण ले लेते हैं, भारतीय जनसंख्या के आंकड़ों को हम दंड चित्र द्वारा प्रदर्शित करेंगे। एक तरफ हमने ईयर लिया है और दूसरी तरफ हमने पॉपुलेशन लिया है, जिसको हम जनसंख्या कहेंगे। जनसंख्या को हम यहाँ से दर्शाएंगे पूरा, और वर्ष हमने यहाँ पे दर्शा रखा है वर्ष 1911 से 1921 से लेकर 2011 तक।
तो अब हम इसको बनाते हैं कि आ, सरल दंड चित्र बनता कैसे। तो जैसे 1911 में हमारी जनसंख्या थी 23.6 करोड़, तो हम इसको यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे 23.6 करोड़ आया है, तो हमने पहला जो बार बनाया यहाँ पे बनाया। इसके बाद 1921 में हमारी जनसंख्या हुई 25.2 करोड़, जो आपको दिखाई दे रही है, ये जो ये रेखा है ये यहाँ पे पहुँची है। इसी प्रकार हम लगातार अन्य वर्षों को देखते हैं। 1931 में हुई 25.1 करोड़, उसके बाद 1941 में हुई 27.9 करोड़ और उन्नीस सौ इक्यावन में हुई 31.9 करोड़, 1961 में 36.1 करोड़ और 1971 में हुई 43.9 करोड़। इस प्रकार 1981 में चौवन दशमलव आठ करोड़ और 1999 में अड़सठ दशमलव पाँच करोड़, 2001 में चौरासी दशमलव छः करोड़ और 2011 में एक सौ इक्कीस दशमलव दो करोड़ ही। तो आप देख रहे हैं कि रेखा चित्र के माध्यम से जो हमारे तथ्य हैं, जो आंकड़े हैं, ये बहुत ही सुंदर आपको दिखाई दे रहे हैं और इससे पता चल रहा है कि हमारी जनसंख्या ऊपर को बढ़ती जा रही, जो रेखा चित्र से हमें बहुत ही आकर्षक और सुंदर लगती है। तो इसमें हम केवल एक ही तथ्य को प्रदर्शित करेंगे, तो इसको सरल दंड चित्र कहते हैं। दूसरा उदाहरण है बहुगण बहुगुंडी दंड चित्र, जिसको मल्टीपल BAR DIGRAM कहते हैं। इसका हम एक उदाहरण ले लेते हैं कि एक कॉलेज के चार संकायों मतलब ग्रुप में छात्र संख्याओं को तीन वर्ष में होने वाले परिवर्तन को हम बहुगुंडी दंड चित्रों से प्रदर्शित कर सकते हैं। तो यहाँ पे संकाय में देखो कला, विज्ञान, वाणिज्य और विधि, जिसको लॉ बोलते हैं। तो 2001-2002 में कला में 600 बच्चे थे, फिर विज्ञान में 400, वाणिज्य में 200 और विधि में 150 थे। इसी प्रकार 2002-2003 में ये, ये इनकी संख्या यहाँ दी हुई है। 2003 और 2004 में ये संख्या यहाँ पे दी हुई है। अभी इसमें हम एक साथ जो बहुगंडी दंड चित्र होता है, इसमें दो या दो से अधिक संबंधित तथ्यों को समय या स्थान के आधार पर तुलना करने के लिए इनका प्रयोग करते हैं। तो आपने देखा कि हमने यहाँ पर इसको दिखा दिया है 100, 200, 300, 400, 500, 600 विद्यार्थियों की संख्या, क्योंकि मैक्सिमम संख्या 600 है। और यहाँ पर हमने वर्ष ले लिया 2001, 2002, 2002, 2003 और 2003 से 2004, इसे हमने यहाँ पे वर्ष के माध्यम से दिखाया है। तो सबसे पहले जो कला में 600 बच्चे थे ये यहाँ पे आया है, जिसको हमने हरे रंग से दर्शाया कला। कला में ये देखो नीले रंग से है। उसके बाद आया तुम्हारा 400 बच्चे, यहाँ आया विज्ञान, इसको हमने ऑरेंज कलर से दर्शाया है विज्ञान, ये देखिए विज्ञान। उसके बाद है तुम्हारा वाणिज्य, जिसमें 200 बच्चे हैं वाणिज्य ये, इसको हमने हरे रंग से दर्शाया वाणिज्य, ये है वाणिज्य आपका। उसके बाद लास्ट में है विधि, ये 150 है, इसको हमने येलो रंग से दर्शाया है और ये विधि आता है यहाँ पे। तो आप देख रहे हैं कि कितना आकर्षक ये लग रहा है। 2001 2002 को हमने ये पूरा का पूरा यहाँ पे हमने बना दिया है इसका 2001 2002 वर्ष का। इस प्रकार 2002 2003 वर्ष के ये डाटा है, इसके आधार पे हम ये वाला हमने सारा बनाया है। उसके बाद 2003 और 2000 जो वर्ष के अनुसार है बच्चों की संख्या, ये उसका ग्राफ है। तो ये 2000 ये 2001 से लेके 2002 और ये 2002 से 2003 और ये 2003 से 2004। तो ये था बहुगुंडी दंड चित्र। अंतर्विभक्त दंड चित्र, ये आपका बहुगुंडी दंड चित्र का ही एक रूप है और इसका प्रयोग या इसका निर्माण तब किया जाता है जब तथ्यों को आपस में तुलना करनी होती है। हम इसमें एक ही तथ्य को कई भागों में विभक्त करके उसको दिखा सकते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे हमने एक कॉलेज का उदाहरण लिया है जिसमें चार संकाय के छात्र हैं, वही पहला वाला उदाहरण। लेकिन इसमें और उसमें ये अंतर है कि इसमें हम पूरे छात्रों का एक यहाँ पर टोटल कर लेते हैं। जैसे आपने देखा कि कला में 600, विज्ञान में 400, वाणिज्य में 300, विधि में 200 बच्चे हैं, टोटल 500। अब इसे हम कैसे दिखाएंगे? हम इसे एक ही ब्लॉक में हम इसको दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कला में कितने बच्चे हैं, 600। तो हमने यहाँ से ले लिए, यहाँ से लेके यहाँ तक 600 बच्चे हमने कला में ले लिए। इसको हमने दिखाया है नीले रंग से कला में। इसके बाद आते हैं आपके विज्ञान में 400 बच्चे, 600 से लेकर हमने 1000 के बीच में संख्या ली है जो 400 करीब आती है। यहाँ से लेकर यहाँ तक ये 400 बच्चे होते हैं जो हमने यहाँ से दिखाया। यहाँ पे ये आएगा आपका ऑरेंज कलर में, इसको हम विज्ञान बोलेंगे ये। उसके बाद आपने देखा कि वाणिज्य में 300 बच्चे हैं, 1000 से लेके यहाँ पे 1300 बच्चे, तो 1300 के बीच में हम दिखा रहे हैं 1000 से 13 के बीच में जो बच्चे आएंगे वो आएंगे 300। तो ये 300 बच्चे होंगे जिसको हमने हरे रंग में दिखाया, इसको हम वाणिज्य बोलेंगे। इसके बाद आता है विधि जिसमें 200 बच्चे हैं, तो इसमें 1300 से लेके 1500 इसके बीच में यहाँ तक 200 बच्चे आएंगे और ये विधि कहलाएगा। ये हमने इसको दिखाया है पीले रंग में। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने भी हमारे बच्चे हैं टोटल, ये 1500 हैं अध्ययनरत 2001 2002 में। इसी प्रकार 2002 2003 में हमारे कितने बच्चे हैं? 1800 बच्चे। तो उनको हम यहाँ तक दिखाएँगे और ये पूरा ब्लॉक उन्हीं बच्चों का बनेगा। ये आर्ट्स के बच्चे हो गए, कला के, विज्ञान के हो गए, वाणिज्य और विधि। इसी प्रकार आपके 2003 2004 में हमारे पास 2000 बच्चे हैं। तो ये रेखा, ये जो हमारा ब्लॉक है इसी आधार पे बनेगा। तो आप देख रहे हैं कि इसमें तुलना करने में हमें बहुत आसानी हो रही है कि किस वर्ष किस संकाय में बच्चे अधिक थे। इसके बाद आता है आयत चित्र। आयत चित्र में संकलाओं के मदों एवं उनकी आवर्तियों को आयतों के रूप में हम प्रदर्शित कर सकते हैं। जैसे एक उदाहरण हमने यहाँ पे देखा है, वर्गांतर जीरो से दस, दस से बीस हमने ले लिया है, जिसको क्लास इंटरवल बोलते हैं, और आवर्ती जिसको फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, तो चार, आठ, चौदह, बीस, तीस, पंद्रह, छः है। तो यहाँ पर हम इसको एक्स एक्सिस पे आवर्ती दिखाएँगे और वाई एक्सिस पे वर्गांतराल। तो इसमें आप देख रहे हैं जीरो से दस, तो हमारे पास पहली संख्या जीरो से दस है, इसको हमने जीरो से दस यहाँ पे हमने दिखाया है चार, तो हमारा बिंदी आई चार, तो हम यहाँ पे एक लाइन खींचेंगे और एक हम ऊपर से नीचे करेंगे तो एक ब्लॉक हमारा यहाँ पे बन जाएगा। उसी प्रकार दस से बीस, यहाँ पे देखो दस से बीस में कितना है, आठ दिया हुआ है, तो दस से बीस यहाँ से यहाँ तक ये हो जाएगा आठ। तो ये यहाँ से हम यहाँ पे एक बिंदी लगाएँगे और एक लाइन यहाँ खींच देंगे और फिर इसको यहाँ से हम इधर मिला लेंगे। तो आयत चित्र एक प्रकार का ब्लॉक के रूप में हम इसका निर्माण करते हैं। ये दिखने में भी आकर्षक और सरल होता है। इसके बाद है तोरण, ओगिप, और इसमें मध्य बिंदुओं को सरल रेखाओं द्वारा मिलाकर आवर्ती भुज भी हम इसमें बना सकते हैं। इसको आवर्ती बहुभुज भी कहते हैं। वही सेम उदाहरण है इसमें, लेकिन इसमें अंतर ही आ जाता है कि इसमें हम एक रेखा का इस्तेमाल करते हैं। जैसे ये रेखा गई है, ये ब्लॉक के बीचों बीच टच होती हुई जाएगी और उसका निर्माण भी करेंगे हम इसको इस तरह पॉइंट को जोड़कर। तो ये बहुत आकर्षक होता है और इसमें आंकड़ों को अच्छे ढंग से प्रदर्शित किया जा सकता है। इसके बाद आता है निरपेक्ष कालिक चित्र। इसका प्रयोग रेखा चित्र की तरह होता है। इसका एक उदाहरण है, इसमें हम उत्पादन का ले लेते हैं। पिछले आठ वर्षों में कच्चे लोहे का उत्पादन को निरपेक्ष कालिक चित्र से हम कैसे बनाएँगे, तो इसमें एक तरफ वर्ड्स हैं जिसको हमने यहाँ पे दिखा दिया ये वर्ड्स, और दूसरी तरफ है उत्पादन जो हमने यहाँ पे दिखाया टनों में। तो उत्पादन है हमारा 19 टन हुआ, 21, पच्चीस अड़तालीस यहाँ पे टन हमने दिखाया है। तो जैसे 20 टन उन्नीस सौ तिरानवे में हम मान लेते हैं कि 19 हुआ है, तो यहाँ पे हम एक बिंदी लगाएँगे और इस बिंदी को हम यहाँ पे गोला बना देंगे। उसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में हमने देखा है कि 21, फिर उसके बाद उन्नीस सौ पिचानवे में 25। उसके बाद हम क्या करेंगे, इन बिंदुओं को आपस में जोड़ लेंगे। तो इससे हमारा क्या बनेगा, एक बहुत शानदार रेखा चित्र बनेगा और जो बहुत आकर्षक होगा दिखने में, और इससे हमें पता चलेगा कि जो उत्पादन है वो लगातार बढ़ रहा है, ये ऊपर की तरफ बढ़ रहा है रेखा चित्र। तो इससे पता चलेगा कि हमारा उत्पादन उन्नीस सौ तिरानवे से बढ़कर 2000 में सत्तानवे टन से ऊपर हो गया है। इसके बाद आता है निर्देशांक कालिक चित्र, जिस ये भी उसी तरह का रेखा चित्र है। इसमें हम दो चीजों का एक साथ तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। जैसे आप उदाहरण है कि हमारे राजकीय इंटर कॉलेज भेल में हाई स्कूल इंटर की बोर्ड परीक्षाओं को रेखा चित्र द्वारा माध्यम से दिखाया। जैसे हाई स्कूल का 2009 में तीस प्रतिशत रिजल्ट था, फिर 40 हुआ 2010 में, इस पर 2015 में 80 प्रतिशत रिजल्ट बढ़ा, और इंटर का भी 20 हुआ, फिर 40 हुआ, और उसके बाद आप देख रहे हैं कि पिचासी, मतलब लगातार परीक्षा फल बढ़ रहा है। तो इसको हमने दो रेखाओं में दिखाया। नीला रंग हमारा हो गया तुम्हारा ये हाई स्कूल का, और जो तुम्हारा ऑरेंज रंग दिख रहा है ये हो गया इंटर का। तो ये तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए बहुत ही अच्छा है कि इससे हमें पता चलता है कि जो हमारा परीक्षा फल है हमारे राजकीय इंटर कॉलेज भेल का, वो लगातार बढ़ रहा है, इंटर और हाई स्कूल दोनों में बढ़ रहा है, जबकि इंटर का परीक्षा फल हाई स्कूल से थोड़ा ज़्यादा बढ़ा है। तो तुलना करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है निर्देशांक कालिक चित्र। इसके बाद अगला जो चित्र है इसको बोलते हैं वृत्त आरेख, जिसको PIE DIAGRAM भी बोलते हैं। इसका प्रयोग उप विभागों को बांटकर आंकड़ों के भिन्न-भिन्न प्रतिशतों या सापेक्ष मूल्यों को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। तो हमने एक उदाहरण लिया है इसमें कि टॉप सिक्स कंट्री लैंग्वेज, पूरे संसार में जो सबसे ज़्यादा भाषा बोली जाती है वो कौन सी बोली जाती है, तो इंग्लिश सबसे ज़्यादा बोली जाती है, उसके बाद चाइनीज़, फिर हिंदी बोली जाती है, और उसके बाद स्पेनिश, फिर फ्रेंच और उसके बाद अरबिक। तो हम अगर इसको इस तरह डाटा को इस तरह दिखाएंगे तो हमें ये डाटा थोड़ा भी आकर्षित नहीं लग रहा, लेकिन अगर हम इस डाटा को PIE DIAGRAM के माध्यम से दिखाएंगे तो बहुत ही आकर्षक और सुंदर और समझ में आने वाला बनेगा। तो आपने इसको डायग्राम को बनाया तो इसमें आप ये देखेंगे कि eleven one point one three two ये जो दिख रहा है नीला कलर, ये हमारा इंग्लिश दिख रहा है जो सबसे ज़्यादा संसार में बोली जाती है। उसके बाद आप देख रहे हैं कि चाइनीज़ का नंबर है वन पॉइंट वन वन सेवन बोली जाती है बिलियंस में। उसके बाद हिंदी, हिंदी का नंबर थर्ड है। आप देख रहे हैं कि हिंदी यहाँ पे दिख रखे पॉइंट सिक्स वन फाइव। तो इस प्रकार सारी लैंग्वेज को इसमें अलग-अलग रंग से दिखाया गया है और ये 360 का वृत्त आरेख बनता है और बहुत ही आकर्षक और सुंदर बनता है। तो ये थे तुम्हारे सारे जो डायग्राम बनाए जाते हैं सांख्यिकी में, जिससे आंकड़ों को आकर्षक और सुंदर बनाया जा सकता है। अब इसमें एक प्रश्न आता है कि सांख्यिकी में चित्रों की आवश्यकता और महत्व को हम स्पष्ट कीजिए और उनकी सीमाएँ भी बताइए। मतलब सांख्यिकी में चित्रों का क्या महत्व है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो सांख्यिकी के माध्यम से हम नीरस जो हमारे समंक होते हैं, जो अर्थपूर्ण, रोचक और उनको बोधगम्य हम चित्रों के माध्यम से बना सकते हैं और इसी से इनके निर्माण में भी बहुत अधिक उपयोगिता होती है। इसको हम इस प्रकार स्पष्ट कर सकते हैं कि इन सारे डायग्रामों का प्रयोग करके हम आकर्षक और प्रभावशाली बना सकते हैं समंकों को। चित्र के माध्यम से समंकों को आकर्षक और प्रभावशाली बनाया जा सकता है, क्योंकि चित्र आकर्षक होते हैं और मानव की मस्तिष्क पर इनका बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। उसके बाद आता है तथ्यों को सरल व बोधगम्य बनाना। चित्र जटिल एवं अव्यवस्थित समंकों को सरल और बोधगम्य बनाते हैं, क्योंकि चित्र आकर्षक होते हैं और रुचिपूर्ण होते हैं, सरलता से हमें समझ में आते हैं। जैसे आपने देखा कि आंकड़ों को हम अगर वो चित्र के माध्यम से समझाएँ तो बहुत जल्दी हमारे मस्तिष्क पर उसका प्रभाव पड़ता है। समय और श्रम की बचत, चित्रों के द्वारा प्रदर्शित समंकों को बिना मस्तिष्क पर अधिक भार डाले उन्हें हम सरलता से समझ सकते हैं। इससे हमें समय और श्रम दोनों की हमारी बचत होती है। तुलना में सहायक, तुलना में बहुत ज़्यादा ये हमारे लिए हेल्पफुल होते हैं, क्योंकि इसमें हम तुलना विभिन्न ग्राफ और रंगों के माध्यम से हम इसमें कर सकते हैं, जिससे तुलना करना आसान हो जाता है। अधिक समय तक स्मरणीय, मतलब बहुत समय तक हमें याद रहते हैं। विशाल और जटिल समंकों को याद रखना कठिन नहीं होता है। आप डाटास को याद नहीं कर सकते, जबकि चित्र को आप अधिक समय तक याद कर सकते हो और उससे जो निष्कर्ष निकाले जाते हैं वो भी हमें अधिक समय तक याद रहते हैं। व्यापक उपयोगिता, आज समंकों का व्यापक उपयोग होता है, जैसे समाचार पत्रों में, टीवी चैनलों में, किताबों में और व्यापार जगत और सरकारी बजटों में और गजटों में और बैंकों में ये जो हमारे चित्र होते हैं इनका बहुत अधिक प्रयोग किया जाता है।
लेकिन इसकी भी कुछ सीमाएँ होती हैं। चित्र तथ्यों को केवल मोटे रूप में प्रस्तुत करते हैं, मतलब इसमें केवल मोटे रूप में ही हम उनको बनाया जा सकता है। अर्थात चित्र को के माध्यम से निकाले गए निष्कर्ष भ्रामक और गलत भी हो सकते हैं, इसलिए हमें इनका प्रयोग सावधानी पूर्वक भी करना चाहिए। जैसे चित्रों का चित्रों की उपयोगिता सामान्य व्यक्ति के लिए होती है, किसी विशेषज्ञ के लिए नहीं, क्योंकि ये मोटे तौर पर ही हम इनका निर्माण करते हैं और इसलिए इसके निष्कर्ष भ्रामक और गलत भी हो सकते हैं। लेकिन विशेषज्ञ अधिकतर चित्रों के बजाय डाटा को ज़्यादा पसंद करते हैं, उनसे विश्लेषण करते हैं। चित्र अनेक प्रकार से तुलना करने में भी अनुपयोगी हो सकते हैं। चित्रों के माध्यम से निष्कर्ष गलत और भ्रामक भी हो सकते हैं, जो मैंने पहले बताया। तुलनात्मक अध्ययन के लिए समंकों को सजातीय भी होना चाहिए, एक रूपता उनमें होनी चाहिए। चित्र को बनाने में बहुत अधिक सावधानी और सतर्कता की आवश्यकता होती है, न तो चित्र गलत भी बन सकते हैं। समंकों के माप में अधिक अंतर होने से चित्रों को प्रदर्शित करना कठिन हो जाता है। अगर आपका वर्ग अंतराल में बहुत ज़्यादा अंतर आता है तो चित्रों का निर्माण करना कठिन हो जाता है। तो ये थी चित्रों की सीमाएं।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।